सफलता की इच्छा रखने वाले व्यक्ति के लिए इस दुनिया में कुछ भी असंभव नहीं है। अपनी इस इच्छा को पूरा करने के लिए वो व्यक्ति कठोर परिश्रम करता है। कठोर परिश्रम के बल पर वो असंभव को भी संभव बनाता है। तो इसका मतलब सफलता का राज है कठोर परिश्रम, या ये कह सकते हैं सफलता का एक ही रास्ता है कठोर परिश्रम। क्या लेकिन कठोर परिश्रम में से आज के समय में आप अपना सफलता का रास्ता बना सकते हैं? अगर ऐसा है तो लाखों विद्यार्थी, लाखों प्रतियोगी प्रतियोगी परीक्षाओं में बैठते हैं, बहुत मेहनत और बहुत कठोर परिश्रम करके आते हैं, लेकिन उनमें से कुछ सेलेक्टेड ही सेलेक्ट क्यों होते हैं? मेहनत तो सबने की थी, कठोर परिश्रम सबने किया था, तो सबको सेलेक्ट होना चाहिए, लेकिन उसमें उनमें से कुछ चुनिंदा लोग ही सेलेक्ट क्यों होते हैं? विद्यार्थियों को लीजिए, एक विद्यार्थी है जो दो घंटे पढ़ता है और क्लास में टॉप करता है, उसी का साथी आठ घंटे बैठ के बहुत मेहनत करता है, लेकिन उसको वो मनचाहा रिजल्ट नहीं मिलता है। ऐसा क्यों? तो इन सभी सवालों से एक चीज निकल के आती है कि क्या केवल कठोर परिश्रम ही काफी है हमें सक्सेस के लिए, या उसमें हमें एक चीज और ऐड करनी चाहिए? हमें कठोर परिश्रम के साथ उसमें एक और चीज ऐड करनी चाहिए, वो है राइट डायरेक्शन, सही दिशा। आप सही दिशा में, आप मेहनत तो कर रहे हैं लेकिन आपकी दिशा सही नहीं है, तो क्या होगा? वो चीज आपकी सक्सेस नहीं होगी। लेकिन आप सही दिशा में, सही डायरेक्शन में आप मेहनत करेंगे तो आप जरूर सक्सेस पाएँगे। आज के समय में अगर कोई व्यक्ति सही दिशा में, सही प्लानिंग के साथ और कठोर परिश्रम के साथ मेहनत करता है तो वो सक्सेस जरूर पाएगा।